एलिफेंट, फायर क्राकर्स, क्रूल्टी, केस केरला, साम जे केरला पलकड की है ये कहानी जहां कुछ लोगों ने दिखाई नादानी उसका असर पड़ा, एक मासुम हाती को जिसे देनी पड़ी, अपने बच्चे की कुर्बानी पलकड डिस्ट्रिक की है ये कहानी जहां कुछ लोगों ने दिखाई नादानी उसका असर पड़ा, एक मासुम हाती को जिसे देनी पड़ी एपने बच्चे की कुर्बानी वो हाती सीधी साधी थी वो गर्भवती पर इनसानों में कहा थोड़ी शर्म बची वो हाती करती थी इनसानों पे भरोसा उसके विच्चारों की इनोंने नाकदर करी तड़ पर रही थी जब वो पटा काता फूटा वो जबडा और वो भरोसा एक पल में ही तूटा एक पल में हैरान की शायदा गया शैतान और उस दत को सहने का उसका साहसता छूटा दर्द में वो पहुँची एक गाओ में जहां सड़क पे वो भाग रही आरपार ना किया बार ना ले किसी के जान क्योंकि उसे उस वक्त सिर्फ मदद की दर्गार आखिर जाके पहुची वो एक नदी में अपने दर्दों गम करने के लिए खड़ी है उस दर्द की नहीं मिल रही राहत पर अभी उसके दिल में बच साहस उस हाथी को बचाने किती कोशिश लगातार हाथी ने तोड़ लिया दम और हुई कोशिश ये नकाम पर सोचने की बात ये है कि इस चोटे से नादानी का कितना बड़ा है अन्जाम पलकड केरला की है ये कहानी जहा कुछ लोगों ने दिखाई नादानी उसका असर पड़ा एक मासूम हाथी को जिसे देनी पड़ी अपने बच्चे की कुरबानी कुरबानी प्रैप स्टॉप अनिमल अब्यूस साम जेग पीस आव पीस आव